सो हेलो साथियों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताने जा रहे हैं जो नवीं कक्षा का एनुअल एग्जामिनेशन 2023 में जो मैथमेटिक्स का एग्जाम पेपर हुआ है, इसमें पूछे गए थे एक से लेकर सौ तक के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिनमें से केवल आप सभी को 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों का आंसर ओ एम आर शीट में रखना था। तो आइए बारी बारी से तमाम क्वेश्चनों का आंसर की देख लेते हैं कि कौन से क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, और आप अपना question paper को निकाल के बैठ जाइए और इस वीडियो को देखकर आप अपना आंसर शीट मिला सकते हैं। देखिए, सबसे पहला सवाल ये पूछा गया था कि कौन सी संख्या परिमेय संख्या है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। रूट अंडर नौ दिया गया था और नौ का वर्गमूल तो आप सभी को मालूम होगा कि तीन होता है और यह एक परिमेय संख्या है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि रूट अंडर दस गुने रूट अंडर पंद्रह का मान क्या होगा, तो हम क्या करेंगे कि रूट अंडर दस में रूट अंडर पंद्रह से गुना करेंगे। अब देखिए रूट अंडर पंद्रह में यदि हम रूट अंडर दस से गुना करेंगे तो जाहिर सी बात है ये एक सौ पचास हो जाएगा। अब हमें इसका गुणनखंड करना है, तो ऐसे करेंगे पाँच में पाँच में करने पे पच्चीस, तो यहाँ पचहत्तर दूना डेढ़ सौ हो जाएगा, तो डबल पाँच का एक पाँच रूट से निकल जाएगा और तीन दूनी बचेगा छः, तो राइट आंसर पाँच रूट अंडर छः होगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया था। उसके बाद में अगला सवाल ये पूछा गया था कि यदि x बराबर रूट अंडर तीन हो तो x प्लस एक बटा एक्स का मान क्या होगा, तो जहाँ जहाँ x दिख रहा है ना जी वहाँ पे रूट अंडर तीन रखेंगे, यानी करेंगे रूट अंडर तीन प्लस एक बटा रूट अंडर तीन। अब यहाँ पे देखिए रूट अंडर तीन और एक का एलसीएम रूट अंडर तीन हो जाएगा। रूट अंडर तीन में एक से गुना करेंगे तो ये तीन हो जाएगा और एक में एक से गुना करेंगे तो एक हो जाएगा। देखिए तीन और एक कितना होता है जी, तो चार होता है और बटा में है रूट अंडर तीन। इस प्रकार से क्वेश्चन का सही जवाब चार बटे रूट अंडर तीन होगा, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अब आइए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर चार की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि यदि x square plus three a x minus two a का एक गुणनखंड एक्स माइनस दो है तो ए का मान क्या होगा। इस क्वेश्चन का सोल्यूशन कर लीजिएगा। एक्स बराबर लिखिएगा ना तो ये माइनस दो उधर प्लस दो हो जाएगा। जहाँ जहाँ एक्स एक्स दिख रहा है वहाँ पे दो एक्स का मान दो बैठा दीजिएगा, आपका क्वेश्चन का राइट आंसर माइनस एक आ जाएगा। फिर कहता है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, तो ये तो फार्मूला है A square plus two A B plus B का होल स्क्वायर होता है, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला सवाल कहता है A plus sorry x plus A into x plus B बराबर क्या होता है, तो आपके पाठ्य पुस्तक में इस फार्मूला से बनने वाले बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, जैसे कि एक सौ दो गुने एक सौ तीन को कैसे बनाते हैं, तो इसी फार्मूला पे ना बनाते हैं जी। तो इसका फार्मूला होता है x square plus A plus B into x plus A B, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया था। अब अगला सवाल कहता है कि A minus B plus C का होल स्क्वायर बराबर क्या होगा, तो A square plus B square plus C square. अब यहाँ पे बी में माइनस है तो टू ए बी जो होगा ये भी माइनस में होगा, टू बी सी ये भी माइनस में होगा, प्लस टू सी ए होगा, यानी पहले दो को माइनस में होगा, यानी जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है A square plus B square plus C square minus two A B minus two B C plus two C A, right answer option B में दिया गया था।
अगला सवाल पूछा गया है कि टू एक्स प्लस वाई का क्यूब बराबर क्या होगा, तो इसे ए प्लस बी के क्यूब वाले फार्मूला बैठा लीजिएगा, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन जो होगा वो आपका सी हो जाएगा, क्योंकि दो का क्यूब कीजिएगा तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, यानी ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन सी में इस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया गया था। अगला सवाल एक्स प्लस टू वाई का जब स्क्वायर कीजिएगा तो ए प्लस बी का मैथ है, तो ए स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर यहाँ पे दो आ, आपका जो देखिएगा तो ऑप्शन बी में इस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया गया है, है ना जी। ए प्लस बी के फॉर्मूला बैठा लीजिएगा, क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी आ जाएगा। अगला सवाल है कि A plus two B plus C का होल स्क्वायर क्या होगा, तो ए स्क्वायर प्लस दो दूनी चार स्क्वायर होगा, जो कि ऑप्शन यहाँ पे देखिएगा तो ए स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, लेकिन इसमें माइनस दिया गया है, हमें तो चाहिए प्लस वाला ना जी, तो प्लस वाला दिया गया ऑप्शन ए में, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। उसके बाद में कहता है कि यदि एक्स प्लस एक बटा एक्स बराबर चार हो तो एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा। तो जब हम नाइन्थ क्लास का वायरल क्वेश्चन का वीडियो बनाए थे तो बताए थे कि जब यहाँ पे चार दिया गया ना जी, तो चार का स्क्वायर कर दीजिए, क्या कीजिए स्क्वायर कर दीजिए, तो चार का सोलह हो जाएगा। अब इसमें से आपको दो को माइनस करना होगा तो कितना आएगा, चौदह आएगा, और चौदह देखिएगा तो ऑप्शन यहाँ पे बी में दिख रहा है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला सवाल कहता है कि यदि A plus B plus C बराबर सात, A B plus B C plus C A बराबर पंद्रह है तो A square plus B square plus C square का मान क्या होगा। इस क्वेश्चन को बना लीजिएगा, राइट आंसर आपका उनतीस आना चाहिए। फिर कहता है कि यदि एक्स प्लस ए बहुपद एक्स पावर फोर माइनस इतना इतना का गुणनखंड है तो ए का मान क्या होगा, ए का मान निकाल लीजिएगा, माइनस में एक आंसर आता है। फिर कहता है यदि किसी त्रिभुज के तीनों कोण बराबर है तो प्रत्येक कोण का माप कितना होगा। तो जब त्रिभुज मान लेते हैं इस प्रकार से एक त्रिभुज है, इसका तीनों कोण कब बराबर होगा, जब प्रत्येक कोण साठ साठ का होगा, है ना जी। जब प्रत्येक कोण साठ साठ का होगा तो ये त्रिभुज भी आपका समबाहु त्रिभुज हो जाएगा और प्रत्येक कोण का मान बराबर भी हो जाएगा। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी में दिया गया था साठ डिग्री, यही क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल कहता है किसी समकोण त्रिभुज के दोनों न्यून कोण अर्धक परस्पर ओ पर मिलते हैं तो इन अर्धकोणों का ओ पर बनाया गया कोण का मान कितना होगा। तो जाहिर सी बात है समकोण होगा, समकोण होता है नाइन्टी डिग्री का। फिर कहता है कि दो रेखाखंड ए बी सी डी एक दूसरे को बिंदु पर इस प्रकार काटते हैं कि ए सी समानांतर डी ई के है, यदि कोण एक कोण पैंतालीस डिग्री है दूसरा पचपन डिग्री है तो तीसरा कोण क्या होगा। तो बहुत आसान है, क्या कीजिए कि पचपन डिग्री दिया गया है और एक दिया गया पैंतालीस डिग्री, दोनों को ऐड कीजिए, पाँच पाँच दस का जीरो कैरी वन, पाँच चार नौ और एक कितना होगा, दस हो जाएगा, है ना जी। यानी आपका सॉरी ये एक सौ दस हो जाएगा। अब एक सौ दस में क्या कीजिए कि आप अगर सौ होता है तो इसमें अस्सी जोड़ दीजिए ताकि एक सौ अस्सी हो जाएगा। अगले सवाल में भी आपका दिया गया कि एक सौ बीस दिया गया है और यहाँ पे एक बटा दो दिया गया है, तो बहुत आसान है, क्या कीजिए इसको कटा दीजिए, राइट इस तरह का अस्सी आ जाएगा। फिर कहता है त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज डी ई एफ में है तो डी ई एफ की कौन सी भुजा त्रिभुज ए बी सी के भुजा ए सी के बराबर होगी, तो ए सी के बराबर होगी आपका डी ई भुजा। उसके बाद में कहता है कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज डी ई एफ है तो कोण ए बराबर किसका होगा, तो कोण ए बराबर कोण डी का हो जाएगा। जब तो दो त्रिभुज बनाइएगा ना इस प्रकार से, इस प्रकार से, तो यहाँ पे आपका ए होगा तो यहाँ पे आपका डी होगा, तो ए होगा बराबर डी का, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है।
फिर कहता है त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज डी एफ है तो कोण बी किसके बराबर होगा, तो कोण बी बराबर होता है कोण जैसे डी ई होता है ना जी, तो कोण आपका ई के बराबर हो जाएगा कोण बी। फिर कहता है ये घाता घात घातांक से क्वेश्चन है तो सीधे क्या कीजिए सात आठ छप्पन कर दीजिए, क्या कीजिए छप्पन कर दीजिए, पावर एक बटा तीन है तो एक बटा तीन रहने दीजिए, तो छप्पन में पावर एक बटा तीन होगा जो कि ऑप्शन बी में दिया गया था। अगला सवाल क्या कहता है कि बाईस में दिया गया क्वेश्चन तो तीन पर पावर जीरो, हम आप सभी को बताए थे कि किसी भी संख्या पर पावर यदि जीरो दिया जाता है तो उसका मान एक होता है, प्लस पाँच पावर जीरो इसका मान मान एक होगा, सात पावर जीरो इसका भी मान एक होगा, तो एक और एक हो जाएगा दो, और दो में एक से भाग लगा देंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा आपका एक। चलिए ऑप्शन के मुताबिक देख लेते हैं, तो एक दो में एक से भाग लगाने पे दो है कि नहीं, तो ऑप्शन ए में दिया गया है। फिर कहता है कि रूट अंडर सात पावर माइनस दो बराबर क्या होगा, तो इसे हम ऐसे करेंगे एक बटा सात पावर माइनस दो है ना जी, तो बटा में कर देंगे तो सात पावर प्लस स्क्वायर हो जाएगा, है ना जी। अब देखिए एक अब एक हो जाएगा, सात के स्क्वायर सात होते उनचास, तो एक का वर्गमूल एक होता है, उनचास का होता है सात, तो एक बटा सात क्वेश्चन का सही जवाब होगा जो कि ऑप्शन ए में दिया गया था। उसके बाद में इसी प्रकार से अगला सवाल क्वेश्चन चौबीस को देखिए, कहता है कि सत्रह का स्क्वायर इंटू सत्रह का पावर फाइव का मान क्या होगा, तो क्या करेंगे सीधे सत्रह का सत्रह लिखेंगे, स्क्वायर में स्क्वायर से गुना करेंगे, पाँच दिन दस यानी सत्रह पावर दस होगा जो कि ऑप्शन ए में दिया गया था। फिर अगला सवाल कहता है कि पाँच का स्क्वायर फिर उसका होल क्यूब का मान क्या होगा, तो क्या कीजिए पाँच को पाँच लिखिए, सीधे पाँच तीन में दो से ना कर दीजिए तो तीन दूनी छः होगा, पाँच पावर छः ऑप्शन बी में है तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। फिर कहता है कि सात पावर पाँच इंटू सात पावर तीन का मान क्या होगा, तो सात को सात लिखिए और पाँच में तीन से गुना कर दीजिए तो सात पावर पंद्रह हो जाएगा जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। अगला सवाल कहता है कि दस पावर छः बटा दस पावर चार का मान क्या होगा, तो दस को दस लिखेंगे, छः में से चार को क्या करेंगे घटा देंगे, तो दस में से सॉरी छः में से चार जब घटता है ना जी तो दो आता है, तो दस पावर दो कहाँ पे दिया गया है ऑप्शन सी में है, राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। फिर कहता है कि तीन का स्क्वायर और उसका पावर में जो होल क्यूब है वो फोर दिया गया है, तो क्या करेंगे तीन का तीन लिखेंगे, चार दूनी आठ करेंगे तो तीन पर पावर आठ होगा जो कि ऑप्शन बी में दिया गया था। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। फिर कहता है कि ऐसा क्या करेंगे कि तीन का क्यूब है और तीन का क्यूब है, तो तीन में दो से करेंगे तो तीन दूनी छः हो जाएगा और इसका पावर हो जाएगा तीन, तो छः पर पावर तीन कहाँ पे है ऑप्शन बी में है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अभी तीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं कि दो पावर जीरो गुणे तीन पावर जीरो का मान क्या होगा, तो किसी भी संख्या के ऊपर पावर में जीरो होगा उसका मान एक होगा और एक में एक से गुणा करने पे एक होता है, राइट आंसर ऑप्शन बी में दिया गया है। आइए उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन इकतीस को देखते हैं, कहता है कि एक सौ गुने जीरो का मान क्या होगा। आप सभी को हम बताए थे कि किसी बड़ी से बड़ी संख्या क्यों ना हो उसमें यदि हम जीरो से गुना कर देते हैं तो प्राप्त संख्या जीरो के मान के बराबर हो जाता है, तो एक सौ गुने जीरो का मान कितना होगा, तो जीरो होगा। उसके बाद में कहता है कि दस पावर जीरो तो इसका मान एक होगा, बीस पावर जीरो तो इसका भी मान एक, तीस पावर जीरो तो इसका भी मान एक, तो एक में एक से गुणा करने पे एक और एक में एक से भाग लगा भी दीजिएगा तो भी एक होगा जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है।
फिर अगला सवाल कहता है कि पच्चीस पावर जीरो तो इसका मान एक होगा, पाँच पावर जीरो तो इसका मान एक होगा, तो एक को एक में जोड़ देते हैं तो कितना होगा जी, दो होगा, है ना जी। तो सॉरी एक और एक यहाँ पे दो होना चाहिए और दो तो ऑप्शन में दिए ही नहीं गया है, तो राइट आंसर यहाँ पे ये सॉरी जोड़ नहीं बल्कि ये भाग दिया गया है, ध्यान से देखिएगा तो भाग दिया गया है। तो एक में एक से भाग लगाएंगे तो कितना होगा, एक होगा, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अब अगला सवाल देखिए कि तीस पावर जीरो तो एक मानेंगे, बीस पावर जीरो तो एक मानेंगे, एक में एक को घटा देंगे तो जीरो बचेगा, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला सवाल कहता है दस पावर जीरो तो एक मानेंगे, बीस पावर जीरो तो एक मानेंगे और तीस पावर जीरो तो भी एक मानेंगे। एक में एक को जोड़ेंगे तो दो और दो में से एक हटा लेंगे तो एक बचेगा और एक यहाँ पे ऑप्शन बी में दिया गया है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन छत्तीस, क्वेश्चन छत्तीस क्या कहता है, यहाँ पे क्वेश्चन छत्तीस क्या कहता है कि पाँच पावर दो बटे तीन दिया गया है, पाँच पावर एक बटे तीन दिया गया है, तो हम क्या करेंगे, पाँच को पाँच लिखेंगे और दो बटे तीन और एक बटे तीन का बटा का जोड़ बनाएंगे तो तीन तीन का एलसीएम तीन और ये हो जाएगा दो प्लस एक बराबर तीन, है ना जी। तो पाँच पावर ये हो जाएगा तीन बटे तीन कट के एक, तो पाँच पावर हम एक लिखे या केवल पाँच लिखें, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा जी पाँच। अगला सवाल कहता है कि सात पावर तीन बटा चार भागा सात पावर एक बटा चार का मान क्या होगा, तो ऐसा ही बना लीजिएगा, राइट आंसर सात पावर एक बटे चार आएगा। फिर कहता है कि तेरह पावर एक बटे पाँच और इंटू सत्रह पावर एक बटे पाँच का मान क्या होगा, तो सीधे क्या कीजिए तेरह में सात से गुना कर दीजिए तो दो सौ इक्कीस आता है। इस पर पावर एक बटे पाँच लगा दीजिए और यही क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दो सौ इक्कीस पर पावर एक बटे पाँच। इसी प्रकार से हम यहाँ पे क्वेश्चन उनचालीस से लेकर अगले वीडियो में सौ तक के तमाम क्वेश्चनों का सोल्यूशन बताएंगे। यदि उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही नए नए इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए हमारे इस YouTube channel math and magic tips को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए वी आई क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।